नमस्कार मेरिया जेम्स और आप देख रहे हैं ABNN News दोस्तों हर मूवी इस से पहले दिखाए जाने वाली इस एट से हम सब वाकिफ हैं हम सब ये तो जानते हैं कि धूम्रपान करना कितना खतरनाक होता है लेकिन फिर भी स्मोकिंग उन लतों में से एक है जो एक बार लग जाए तो उसे छोड़ना काफी मुश्किल होता है इन फैक डबलो एचो रिपोर्ट के मताबिक दुनिया में करोडो एक्टिव स्मोकर्स है इस एक्टिव स्मोकर्स के आकड़े को कम करने की कोशिश में दुनिया भर की सरकार एक के बाद एक कई प्रयास कर रही है लेकिन क्या आप जानते हैं स्मोकिंग छोड़ने के बाद आपके शरीर की क्या हालत हो जाती है अगर नहीं तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखिए आज की वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है जैसे कि हमने कहा था कि सिगरेट पीना हमारी सेहत के लिए काफी हानिकारक होता है फैशन के चक्कर में कॉलेज के दिनों में लगी ये एडिक्ट हमारे लाइफस्टाइल का हिस्सा बन जाती है हमें ऐसास भी नहीं होता और हमें अक्सर ये पता भी नहीं चलता कि इस आदत ने हमें कब अंदर से खोकला कर दिया है इस आदत की वज़़से इतनी बिमारी हमें घेर लेती है कि जब तक हमें इसका पता चलता है तब तक बहुत देर हो जाती है सोचने की बात ये है कि फिर सिगरेट में ऐसा क्या है और आखिर ये इतना एडिक्टिव क्यू है सिगरेट से निकलने वाला हानिकारक धुआ जो हमारे सास के जरीए हम अंदर लेते है वो एक प्रकार का जहर है जो धीरे धीरे आपकी जान लेता है सिगरेट के दुए में एमोनियम लीड जैसे साथ हजार से भी अधिक कैमिकल्स होते है जिन में से सबसे ज़्यादा रैसने कैंसर जैसे बिमारिया पैदा करती है स्मोकिंग का एडिक्टिव सबस्टेंस निकोटीन होता है जो स्मोकर के दिमाग को रिलेक्स करता है लेकिन खुशी की बात ये है कि इसे आप छोड़ सकते हैं और इसे छोड़ने के बाद आपके शरीर के अंदर सकरात्मक बदलाव होने लगते हैं जैसे कि आपका blood pressure normal होना शुरू हो जाता है अब हम आपको बताते हैं कि और क्या क्या changes आपकी body में आना शुरू हो जाते हैं धूमरपान शरीर के कई हिस्सों को प्रभावित करता है जिसमें हृदे, हार्मोन, च्यापचे और दिमाग शामल है इसलिए अब जब आप धूमरपान चोड़ते हैं और शरीर पर इसका प्रभाव पढ़ना शुरू होता है तो वापसी के लक्षन दिखने लगते हैं इन withdrawal symptoms की अबदी और तीवरता इस बात पर निर्भर करती हैं कि आप कितने समय से धूमरपान कर रहे हैं और आप एक दिन में कितना cigarette पिया करते हैं आमतोर पर धूमरपान की तरफ दोबारा लोटने के लक्षन पाथ से छे सप्ताहा तक चलते हैं और इत्में दिखाई देते हैं इनमें आपको भूक लालच थकान सिर्दर्थ खासी और कब्स हो सकते हैं भूक में वृद्धी रियासनों की कमी के कारण होती है जो धूमरपान करते समय भूक को दबा देती हैं लोग धूमरपान चोड़ने के बाद ज़्यादा खाने और वजन बढ़ाने की शिकायत करते हैं आखरकार ये लक्षन कुछ दिनों या सब्ताह में गायब हो जाते हैं धूमरपान तनाव से राहत देता है इसलिए धूमरपान की कमी से चिंता बढ़ सकती है ये कुछ हफते बहुत जादा हो सकता है अफसात तीन से चार सब्ताह के लिए हो सकता है अगर ये लक्षन जादा तेज हो जाते हैं और लंबे समय तक चलते हैं तो आपको इनके लिए चिकित्सक मदद की जरूरत पड़ती है हो सकता है कि आप छोटी छोटी बातों पर बहुत जादा चिर्चिड़े हो जाए या खुद को हर तरफ से बहुत जादा तनहाव सा महसूस करने लगे आ जंदगी दाव पर नहीं लगानी चाहिए उमीद है हमारी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा तो फिलाल के लिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम ख़परों के लिए बने रही है इबेन न्यूस के साथ